हेलो भाई, स्वागत है भाई आपका एक और नए ब्लॉग में। तो टाइम हो रहा है भाई 2:18 और यहाँ पे ना भाई टाइम का पता ही नहीं चलता है यार, कसम से, मतलब कभी दिन निकल जाता है, कभी सुबह होती है कभी रात होती है। वैसे आजकल तो अभी क्या है, इस विंटर स्टार्ट हो चुका है तो दिन काफ़ी छोटे हो गए भाई, 5 बजे अंदर हो जाता है। तो बाकी गाइस क्या मैं जा रहा हूँ भाई अभी नीचे downtown, मतलब downtown में ही हूँ अभी मैं, बट मैं जा रहा हूँ अभी Td mall में। तो एक्चुअली कल मैंने एक जैकेट बाई की थी वहाँ से और उस पर कल ना डिस्काउंट हुआ नहीं, मतलब 30% का डिस्काउंट चल रहा था, लेकिन उनके सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम थी तो जैकेट मैं कल लेके आ गया था। एंड अभी जा रहा हूँ वापस से जो डिस्काउंट है वो लेना। तो 30% भाई 145 का, मतलब $40 के आसपास शायद ऐसा कुछ होएगा। तो चलो भाई फाइनली मैं आ चुका हूँ भाई अभी Td mall के अंदर और मेरे को जाना है किस में, Hudson Bay में, जहाँ से मैंने जैकेट बाई करी थी कल। तो उसके लिए अपने को जाना पड़ेगा ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे, वहाँ से सीधा डायरेक्ट है भाई Hudson Bay में जाने के लिए। वैसे मैं नीचे से भी जा सकता था लेकिन मेरे को यहाँ पे ना रोड क्रॉस करनी पड़ जाती, बट यहाँ से क्या है भाई एक मॉल से दूसरे मॉल में जा सकते downtown के अंदर, ये मतलब सही चीज़ है। तो चलो भाई मैं फर्स्ट फ्लोर पे आ चुका हूँ अभी और Td mall से मैं जा रहा हूँ Hudson Bay वाली बिल्डिंग में। ये देख सकते हो नीचे रोड, मतलब नहीं तो मेरे को ये यहाँ से ना क्रॉस करके जाना पड़ता था, तो यहाँ से क्या है सीधा भाई जा सकते हो आप। बाकी ये देख सकते हो भाई ये है Hudson Bay. तो यहीं से कल मैंने अपनी जैकेट बाय करी थी। फटाफट से चलते हैं कैश काउंटर पे, अपना डिस्काउंट लेते हैं भाई। और मैडम इधर ही है, और स्टिल is not working. तो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ भाई Hudson Bay से बाहर एंड मेरे साथ में भाई स्कैम हो गया, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा नहीं मतलब छोटा सा हुआ है। एक्चुअली दिक्कत ये भाई उनका सिस्टम ना आज भी काम नहीं कर रहा है और मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि वो जो कैशियर है ना भाई वो झूठ बोल रही है। बट क्या है कि 15% का तो फिर भी मैंने डिस्काउंट ले लिया, अभी 15 का उसने बोला कि मैं नेक्स्ट वीक कॉल करती हूँ, नेक्स्ट वीक क्या मतलब 2-3 दिन के अंदर अंदर। मैंने बोला ठीक है भाई, क्योंकि भाई 30% ना 145 का सही है, मतलब $40 के आसपास कम से कम डिस्काउंट होगा। $40 भाई बहुत होते हैं यहाँ पे। तो गाइज मैं आया हूँ भाई अभी स्टोर में और मेरे ना एक हफ्ते से दांत में पेन है तो मैं कुछ भी ना ज़्यादा हैवी नहीं खा पा रहा हूँ। तो मैं सोच रहा हूँ कुछ भाई वेजिटेबल्स वगैरह कुछ लेके कुछ सूप टाइप का बनाया जाए आज। तो देखते हैं भी, पहले स्टोर थोड़ा सा घूमते हैं, उसके बाद लास्ट में देखते हैं क्या लेता हूँ मैं।
तो गाइस अभी टाइम हो चुका भाई 5:45। तो यार स्टोर में ना काफ़ी टाइम लग गया मेरे को, तो मैं वहाँ पे चला गया था मोबाइल स्टोर के अंदर फ़ोन पता करने, और वहाँ पे एक भाई मिल गया मेरे को जो कि था इंडियन, और उनके साथ में ना काफ़ी टाइम लग गया फिर मेरे को। बाकी क्या है, मेरी भाई कॉल आ रही है, एक बार मैं कॉल रिसीव करता हूँ फिर ब्लॉग आगे कंटिन्यू करते हैं। ट्रेन भी आ चुकी है भाई मेरी। तो गाइस फाइनली मैं घर पे आ चुका हूँ भाई, टाइम हो गया है अभी 6:30 एंड अंधेरा भाई ऐसा हो गया बाहर, ऐसा लग रहा है भाई रात के 9-10 बज रहे होंगे जैसे, क्योंकि अभी विंटर स्टार्ट हो गया। तो भाई आजकल ना अंधेरा बहुत जल्दी हो जा रहा है। एंड अभी क्या है कि भाई थोड़ा सा खाना बनाते हैं। खाना क्या है, खिचड़ी बनानी है मुझे, क्योंकि मैं 3-4 दिन से भाई खिचड़ी खा रहा हूँ, दांत में पेन हो रहा भाई। और आजकल ना ये देखो चाय के साथ बिस्किट और शाम को भाई खिचड़ी। एक्चुअली भाई यहाँ पे जो डेंटिस्ट है ना बहुत एक्सपेंसिव है भाई। तो लास्ट टाइम मैं गया था तो वो नॉर्मल डॉक्टर था जिसने चेकअप किया था, उसने बोला थोड़ा सा इन्फेक्शन हो गया है, तो वो दवाइयाँ उसने एक हफ्ते की दी हुई हैं, लेकिन दर्द फिर भी रुक नहीं रहा था। लेकिन उसने फिर भी बोला था कि डेंटिस्ट को ज़रूर दिखाना। और <clears throat> उसके बाद मैं गया फिर दूसरे दिन डेंटिस्ट के पास, तो उसने भाई चेकअप किया खाली, और $108 मेरे लगे। $70 उसकी फ़ीस है डॉक्टर की, और $30 जो है एक्सरे के उसने लिए। तो टोटल 108 मतलब टैक्स वैक्स लगा के हो गया था। बाकी उन्होंने बोला कि अंदर जो है दांत में थोड़ा सा इन्फेक्शन भी हो गया और इसमें होगा अब RCT मतलब रूट कनाल, और उसकी जो कॉस्ट है ना भाई यहाँ पे है 1300 से $1500 के बीच में भाई। 1500 होते हैं इंडियन मनी में 90,000 भाई। तो इसलिए मैं अभी रुका हूँ। तो मैं सोच रहा हूँ किसी तरीके से भाई ये जो पेन है ना जो दांत में हो रहा है ये थोड़ा रुक जाए कुछ टाइम के लिए, तो मेरा वीज़ा वीज़ा आ जाए, उसके बाद मैं इंडिया जाके करवा लूँगा। वहाँ पे बहुत ही भाई चीप में हो जाता है, 6-7 हज़ार डॉलर के आसपास मुझे लग रहा है, डॉलर नहीं सॉरी 6-7 हज़ार रुपये इंडियन मनी में शायद हो जाता है RCT। और यहाँ पे भाई $1500 भाई 90,000 रुपये, क्या बात कर रहे हो। बाकी गाइस मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय उत्तराखंड, बाय। तो गाइस भाई जो मेन चीज़ थी वो तो मैं बताना भूल गया, जिसके लिए मैं downtown गया था भाई आज। तो ये है वो जैकेट जिसके लिए मुझे downtown जाना पड़ा था आज, और इसका प्राइस भी दिखा देता हूँ भाई आपको। तो ये देख सकते हो भाई इसका जो प्राइस है वो है $145। और